नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh IPT Excel school से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन वीडियो tutorial में, जहां आप सीखते हैं कंप्लीट data एनालिसिस। तो दोस्तों, हम data विजुअलाइजेशन टूल्स में पावर बीआई डिस्कस कर रहे हैं और पावर बीआई में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फंक्शन। जी हाँ, पावर बीआई की फंक्शन डैक्स फंक्शन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अभी इस वीडियो में हम बात करेंगे फॉर्मेट फॉर्मूला के बारे में बात करेंगे। जो लोग वीबीए यूज करते हैं, वीबीए को जानते हैं, उनको पता होगा कि फॉर्मेट का यूज क्या होता है। तो चलिए हम फॉर्मेट फॉर्मूले के बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम पावर बीआई खोल रहे हैं, गेट data पे जाते हैं और एक data को ऐड करेंगे। हमने Excel लोकेशंस पे गए एंड ओके, और यहाँ पे हम अपनी सीट को सेलेक्ट करते हैं। जो जिस सीट को हम सेलेक्ट करेंगे वही हमारा होना चाहिए। Then load, load हो रहा है, यहाँ पे फील्ड्स के नेम आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे फील्ड्स के नेम हो गए। अब देखिए मेरे पास जो data है, अब मान लीजिए कि मैं डेट को यहाँ रखता हूँ और सेल्स को इसके अंदर रखता हूँ, तो मुझे इस पे रिपोर्ट दिखता है। जैसे आप रिपोर्ट देख रहे हैं, ईयरली रिपोर्ट दिख रहा है। अब मैं इस पे क्लिक करूंगा, इस पे क्लिक करूंगा तो ये आपका क्वार्टरली हो जाएगा। तो ईयरली एंड क्वार्टर वापस क्लिक करेंगे तो मंथली हो जाएगा, इस पे वापस क्लिक करेंगे तो डेट वाइज हो जाएगा। लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना, मुझे मंथली रिपोर्ट चाहिए। लेकिन मैं नहीं चाहता कि कोई पर्सन इस तरह से चेंज करके हमारे रिपोर्ट्स को छेड़छाड़ कर सके। हम सिर्फ मंथली रिपोर्ट चाहते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास data है, इसमें हमारे पास डेट्स हैं। अब इस डेट्स में मुझे स्पेशली मंथ को अलग करना है। तो हालांकि हमारे पास मंथ का फॉर्मूला है तो मंथ को हम अलग कर सकते हैं, बट मंथ का फॉर्मूला सिर्फ आपका नंबर्स में लेके आएगा, लेकिन मुझे जनवरी, फरवरी, मार्च इसे फुल नेम में चाहिए। तो इसी के हम मॉडलिंग में जाएंगे। यहाँ पे तीन चीजें हैं, add measures, new tables and new columns and new tables. तो न्यू कॉलम पे जाते हैं और यहाँ पे हमारे सामने फॉर्मूला है, तो इस कॉलम को हम कर देते हैं नेम रीनेम कि मैं मंथ ऐड करने जा रहा हूं, मंथ, और फिर यहाँ फॉर्म स्पेस दे देते हैं फॉर्मूला में। यहाँ पे हम फॉर्मेट यूज करते हैं। फॉर्मेट में वैल्यू, तो वैल्यू में हमारा हो जाएगा डेट।
तो डेट यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम करली ब्रैकेट में डेट, इसमें बड़ी ब्रैकेट में डेट लिख देते हैं। बड़ी ब्रैकेट डालते ही सारे फील्ड के नेम आ जाएंगे, नहीं डालेंगे तो फिर वो आपका system का नेम आएगा। तो डेट कॉमा और फॉर्मेट में मैं 4 टाइम M लिख देता हूँ, जो कि Excel की कस्टम फॉर्मेटिंग है उससे। उसके बाद आप नॉर्मल एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने रिजल्ट दिख जाएगा। अब मैं यहाँ पे आऊँगा और आसानी से मैं यहाँ पे मंथ को उठाऊंगा और इसके अंदर अपनी सेल्स को रख दूंगा, तो ये हमारा data इस तरह से बन जाएगा। मुझे इसकी विजुअलाइजेशन चाहिए तो अपनी विजुअलाइजेशन को हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। सॉरी, मैं इसी को सिलेक्ट करके विजुअलाइजेशन पे रखता हूँ, तो उस विजुअलाइजेशन का रिपोर्ट हमारा बन के आ जाएगा। और इसमें कैसा कोई चेंज करने वाला ड्रॉप system होगा नहीं, इससे हमारा फायदा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप मेरी कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं Excel, VBA, Power BI, Tableau, Google Sheet, SQL Server, किसी तरह का कोर्स करना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट iptindia.com पे जाइए, वहां पे आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.